नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का मारे यूटूब चैनल में दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं राजस्तान पसुदन साइक का जो एक्जाम हुआ है आज उसकी आंस्वर की इस वीडियो के अंदर देखेंगे तो वीडियो सुरू करने से पहले आपसी रिवेस्ट है अगर आपने भी तक हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए इसके साथ ही बेल आइकन के बटन को जुरूर दबाएं ताकि आने वाले सबी वीडियो को नोटिफिकेशन आपको समय पे मिलती रहे और इसके साथ ही अगर आप RPSC, 1st Grade, 2nd Grade, Railway, SSE, GD, कोई भी कोवर्मेंट एक्जाम की पूरी तयारी करना चाते हो तो आप हमें Unacademy पर फोलो कर सकते हो, इसके लिए आपको Play Store से Unacademy Learning याप डाउनलोड कर लेना है और प्रवमेंट पारी को सर्च करके फोलो कर लेना है, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाए, आप आप डिरेक्टर में फोलो कर सकते हो तो यह यहाँ पर आप देख सकते हो पहला क्यूशन है जुनागड दुरग कहा हिस्तित है तो यहाँ पर बिल्कुल सही उतर हो जाएगा बीकानेर के अंदर हिस्तित है जुनागड दुरग अगला क्यूशन है दो नमबर अजरक प्रिंट का समंद है तो अजरक प्रिंट का समंद कहां से हो गया बाड मेर से यह जो मलीर प्रिंट है और अजरक प्रिंट है दोनों का समंद बाड मेर से अगला क्योशन नोलखा दर्वाजा निमलिक्त में से राजस्तान के किश किले का भाग है तो बिल्कुल सही उतर हो जाएगा इसका सी ओप्सन रन्थम बोर दुरुक का भाग है नोलखा दर्वाजा अगला क्योशन धानवन दुरुक के बीच में इस्तितर ब्लैंक दिया हुआ है तो यहां पर एकिस्तान यहां पर आंसर आजाएगा अगला क्योशन हें हल्दी गाटी का युदिकिष वर्स में लड़ा गया तो पंदरासो छेंतर के अंदर ये हर्दी गाटी का युदि लड़ा गया अगला कुशन है राजस्तान के संदर्म में पीला पोमचा है तो पीला पोमचा क्या हो जाएगा यहां पे A option बिल्कुर राइट होगा कपड़ा अगला कुशन है वालर नर्ते किश जाती का लोक नर्ते है तो यहां पे जो आठ नमबर कुशन के अंदर आपका सही उतर हो जाता है D option वालर नर्ते हो जाएगा गराशिया जन जाती का अगला कुशन है निमनांकित में से कौन सा आभूशन कान पर पहना जाता है तो इसका जो सही उतर हो जाता है A option टोटी अगला कुशन डूंगरपूर बासवड़ा छेतर में कौन सी बहसा बोली जाती है तो यहां पे बिल्कुल सही उतर हो जाएगा आपका A option वागडी अगला कुशन निमनाली खित में से कौन से स्टलको दूल कोट भी कहा जाता है तो कौन से स्टलको दूल कोट कहा जाता है 11 नमबर कुशन के अंदर आपका सही उतर हो जाएगा D option आहड अगला गुशन अगला गुशन अगला गुशन गोविंद गिरी के नेतरतों में भील आंदोलन को दबाने के लिए मानगड का जंसहार की शवर्ष हुआ था तो तेरा नंबर के अंदर आपका जो सही उत्तर हो जाता है वो जाएगा बी ओप्सन 1917 अगला गुशन राजस्तान में संग्ठित किसान अंदोलन कहां से आरंब हुआ तो संग्ठित किसान अंदोलन आरंब हुआ था बीजोलिया से अगला गुशन वह स्थान जो अपने मर्दा सिल्प टेरी कोटा के लिए परशिद है तो यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा सी उपसन मौलेला अगला गुशन राजस्तान के शोतंतरता अंदोलन के दोरान गिर्फतार होने वाली राजस्तान की पहली महिला थी तो पहली महिला को ना जाएगी रतन सास्त्री अगला गुशन एकी करत राजस्तान के निर्मान में मतस्य संग में सामिल मतस्य में हो जाएगी अलवर बर्थपूल दोरपूल करो ली इसके बाद अगला गुशन राजस्तान में 1857 की करांती के समयर यहां के एजी जी एजेंट टू गवर्नर जनरल कौन थे तो वो जाएंगे जोर्ज पैटरिक लोरेंस अगला गुशन राजस्तान का एकी कर्ण कितने चर्णों में हुआ तो साथ चर्णों में पूरा हुआ था राजस्तान का एकी कर्ण अगला क्यूशन मेवाड महारणा बुपाल सिंग किस वर्स में राजस्तान के राजपरमुख बने तो यहाँ पे बिल्कुल सही उतर डियो अप्सन के अंदर 1948 में महारणा बुपाल सिंग महाराजपरमुख बने थे इसके बाद में अगला क्यूशन है 21 नमबर मोरीजा बानोल खनन की 36 किश के लिए प्रशिद है तो यहां पे सही उत्तर हो जाएगा डियो अप्शन लो आश्क खनन अगला क्यूशन 22 नमबर जैपूर से आगरा राष्ट्री राजमा रग 11 का नया नमबर क्या है तो यहां पे हो जाएगा 22 नमबर के अंदर आपका ए उप्शन सही एनेच 21 अगला क्यूशन जैसल मेर जीले में पालिवाल ब्रहमनों द्वारा सुरू की गई प्रंप्रागत जल सरक्षन की वीदी कहलाती है तो क्या कहलाती है जल सरक्षन की वीदी 23 नमबर के अंदर आपका ए उप्शन बिलकुल राइट हो जाएगा खडीन अगला क्यूशन है निमल लिखित में से किश एक के लिए सृिष्का प्रशीद है तो यहाँ पे हरे कभूत्रों के लिए सृिष्का प्रशीद हो जाता है अगला किशन है State of Forest Report 2017 के अनुसार रक्षित वंस रेनी के अंतरगत राजस्तान के कुल वंचेतर का प्रतीशत अंस है तो कितना प्रतीशों तो जाएगा 25 नंबर के अंदर आपका सही उतरशी उपसन 38.11 प्रतीशत अगला किशन राजस्तान में निम लिखते कौन से जिलों में लाल लोमी मिटी पाई जाती है तो लाल लोमी मिटी कहां पर पाई जाती है डूंगरपूर एं उदेपूर अगला किशन निम्नांकित में से कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी के अब वहा तंत्र में शामिल नहीं है तो यहां पर पारवती नदी शामिल नहीं है अगला किशन राजस्तान राजी की शिमा को उस पर्ष करने वाले भारतिय राज्यों की संख्या कितनी है तो यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा D option 5 कौन-कौन से राज्यों की शिमा लगती है पंजाब की लगती है उसके बाद हरियाना की उत्तर परदेश की मद्दे परदेश की और गुजरात की आगे इनका सही जोड़ा सुमेलित नहीं है वो बताना है 29 number question के अंदर तो यहाँ पे स्वाई मादुपूर चोथका बरवड़ा बिल्कुल सही है विकानेर जामसर बिल्कुल सही है बिलवड़ा रामपुरा गुचा सही है लेकिन जो C option के अंदर है उदेपूर राजपूरा दरीबा यह सही नहीं है तो C option इसका सही उत्तर हो जाएगा अगला question निमलिकित में स कौन सी जीले सिचाई के काम में ली जाती है तो 30 नंबर के अंदर आपका A option बिल्कुल सही होगा जह समंद और राज समंद जीले अगला question राजस्तान में करशी जलवाईयो प्रदेश थर्ड बी बाड प्रभावित पूरी मैदान में कौन सा जीला शामिल नहीं किया गया ज अगला question सुस्क सांगवान वन राजस्तान के निमन में से किस जिले में पाई जाते हैं तो इसका जो 33 नंबर में आपका सही उतर है वो सी उप्सन बांस वड़ा अगला question 34 नंबर राजस्तान के निमनांकित में से कौन सा एक बोतिक विवाजन सरवादिक छेतरफल वाला है तो यहां पे 34 नंबर के अंदर आपका सही उतर हो जाएगा ए उतर पश्ची में मरुस्तली परदेश जो की लगबग 61 परतीशत भाग पर है अगला question राजस्तान के कौन से जिले में उडिया पठार इस्तित है 35 नंबर के अंदर आपका सही उतर ए उप्शन सीरोई है अगला question निमनांकित में से कौन सा राजस्तान की जलबायू को प्रभावित करने वाला अधार बूत ततो है तो वो क्या हो जाएगा 36 नंबर के अं अगला question है राजस्तान में वर्स 2014-15 के दोरान सरवादिक बाजरे का उत्पाद निमनांकित में से किस एक जिले में किया गया तो जोदपूर के अंदर किया गया है अगला question निमनांकित में से कौन सी बेड की पर जाती बारतीय मेरीनों के नाम से जानी जाती है तो चोकला ब तो परताबगट के अंदर हो जाती है माही बजाज सागर प्रियोजना अगला question पसू पोशन अहार प्रियोग साला कहां इस्तित है तो 41 नंबर के अंदर आपका D option बिल्कुल राइट हो जाएगा जो पसू पोशन अहार प्रियोग साला है वो जामडोली जैपूर के अंदर इस्तित है अगला question प्रसार शिक्ष्या का अंतिम पाइदान क्या है संतुष्टी अगला question ड्रामा नुकर नाटक किस प्रकार के प्रसार सादने तो इन्हें हम देख भी सकते हैं और सुन भी सकते हैं तो इसलिए स्रव्वे दरश्ये अगला question गोमती सागर पशू मेला कहां आयूजीट किया जाता है, तो 44 नंबर के अंदर आपका E option बिल्कूर right जालरा पाटन, आगे है 45 नंबर राजस्तान पसूद चिकिताईंच पसूद विज्विध्याले कहाँ इस्तित है तो कहाँ पे इस्तित है 45 नंबर के अंदर आपका D OUR विल्कुर राइट होगा बी कानेर के अंदर अगला किशन कीटोशी से रोग एक परकार है तो यहां पर सही उत्र हो जाएगा बी उपाप चाहिए अगला किशन न्यू कैस्टल बीमारी का समानार्थी है तो यह क्या हो जाएगा बी उप्शन गंबोरो अगला किशन निम्न में से कौनसी बीमारी वुडन टंग लक्षन प्रदशित करती है तो यहां पर 48 नमबर के अंदर आपको कमेंट बोक्ष के अंदर इसका जवाब देना है अगला किशन लोकजा अवस्ताकिश बीमारी में पाई जाती है तो टिटिनेशन के अंदर यह रोजवाजनीत नहीं है अगला किशन कौन सा रोग वाइरस जनीत है तो यहां पर खुरपका मुहुपका जो है वो वाइरस जनीत है अगला किशन मेड काउ नामक रोग किश्य होता है तो 52 नमबर के अंदर आपका जो सही उत्तर हो जाता है वो यह option हो जाता है फफूंद अगला question निम्न में से कौन सा विटामिन रक्त का थक्का बनाने के लिए जिमेदार है तो वो हो जाएगा विटामिन के अगला question चोवन नमबर उपकर्णों को नी संक्रमित करने की उत्तम भी दी तो यहाँ पर हो जाएगा चोवन नमबर के अंदर आपका बी उपसन ताप द्वारा नी संक्रमित अगला question पसू के सरीर पर ऐसा अदारन गुहा जिसमें मवाद बरी हो कहलाती है तो क्या कहलाती है पचपन नमबर डी उपसन हो जाएगा एबेशिश इसके बाद अगला question सी इंग रोधन के लिए कौन सा रशाइन काम में लेते हैं तो यहाँ पर आजाएगा आपका सी उपसन के ओ एच इसके बाद में अगला question है निमन में से कौन सा सूंगने वाला निश्चियत तक है तो वो जाएगा आपका कलोरो फॉर्म अगला question है अन आवशोशीत सूचर सामगरी है तो यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर एउपसन नाइलोन इसके बाद अगला question है ओटो कलेव में भाप का दाब होता है तो यहाँ पर सही उतरोगा एउपसन पंद्रा पाउंड अगला question है तेज धारदर हतियार से होने वाला घाओ कहलाता है तो क्या कहलाता है अबरेजन अगला question है कठोर उतकों की निरंकतरता का तूट जाना कहलाता है तो क्या कहलाता है मोच अगला किशन है अच्छी साइलेज का pH होता है तो अच्छी साइलेज का pH क्या होगा 62 नमबर के अंदर 3.5 से 4.2 D option अगला किशन है पेरा की रेट टॉटी स नामक रोग सुवर में कि स्खनीज ततो की कमी से होता है तो ये जिंक की कमी से होता है C option बिल्कुल राइट हो जाएगा अगला किशन निम्ण में से कौन सा प्रोटीन का अच्छा असर होता है तो यावे मक्का बिल्कुल सही हो जाएगा इसके बाद में विटामिन B 12 का रासाइनिक नाम हो जाएगा साइनो कोबाल एमीन अगला किशन है सुबा बुल में कौन सा विशेला ततो होता है तो यहाँ पे 66 नमर के अंदर B option राइट हो जाएगा मी मोशिन अगला किशन है भारती है गाए के लिए सुष्क पदार्थ की आवशकता होती है तो 3 किलो ग्राम और 100 किलो ग्राम सरीर भार अगला किशन है इसके अंदर D option हो जाएगा 68 के अंदर हो जाएगा आपका गेहूं के बुस्ये को उपचारित करने के लिए निम्न में से यूरिया कितने प्रतिशत तो D option राइट 4 प्रतिशत अगला किशन निम्न में से कौनसा वसा में गुलनसील विटामिन है तो C option विटामिन A अगला किशन बेंस की प्रतिशती में तवचा का रंग तामबे जैसा पाय जाता है तो D option बदावरी अगला किशन बकरी में गरब काल कितना होता है 71 नंबर के अंदर राइट आंसर C option 155 अगला किशन बेड में समागम की क्रिया कहलाती है तो क्या कहलाती है टपिंग इसके बाद में सूर का मास कहलाता है क्या कहलाता है पोर्क इसके बाद में उंट अनुसंधान के अंदर काँपे राष्टी उंट अनुसंधान के अंदर हो जाता है बी का नेर के अंदर अगला कुशन है सेल्सियस और फारनाइट में परिवरतन का सुतर शी ओप्सन के अंदर आप देख सकते हो यह आपका सुतर हो है इसके बाद अगला कुशन मुर्गी का सामाने तापमान क्या होता है तो 160 डिग्री फारनाइट इसके बाद अगला कुशन साईवाल नीमन में से किष्पसू की नसल है तो C ओप्सन बिल्कुल सही गाए की नसल है इसके बाद में 2N पलस 1 गुर्ण सुतर अवस्ता कहलाती है तो यह कहलाती है ट्रिपलोईड अगला कुशन है DNA में कौनसा नाइट्रोजन चारक अनुपस्तित होता है तो यह हो जाएगा B-Option Euracil इसके बाद में DNA से RNA का बनना क्या हो जाता है Translation इसके बाद अगला क्यूशन ने आपका अनुवन शिकी की बहुतिक A-O किर्यात्म की काई क्या हो जाती है A-Option Gene इसके बाद अगला क्यूशन निकट समंदी पसूओ के भी चोने वाले प्रजनन को क्या कहेंगे आनता है प्रजनन गाए में गुर्ण सूतरों की शंक्या क्या हो जाएगी यहाँ पे 83 नंबर के अंदर आपका जो सही उत्तर हो जाएगा वो 60 C-Option अगला क्यूशन है एक मादा जनन कोशी काव से कितने अंडाडू बनते हैं तो B-Option बिल्कुल सही हो जाएगा दो इसके बाद में निम्न में से कौन अनवन सिक्की का जनक कहलाता है तो ग्रेगर जोन मेंडल अगला क्यूशन नर जनन तंतर में शुकरानों काव बनते हैं तो वर्षन के अंदर अगला क्यूशन बकरी में जाने की प्रक्रिया को कहते हैं तो क्या कहते हैं किडिंग अगला क्यूशन किस पसू के मद चक्रम से पहले रक्षरा होता है तो यहां पे A उप्षन कुतिया अगला क्यूशन है गाए में किस प्रकार का अपरा पाय जाता है तो यहां पे आजाएगा कोटी लिडनरी अगला क्यूशन कौन सा भाग अंडवाहिनी का नहीं है तो 90 नमबर के आप में आपका B उप्षन सही हो जाएगा सर्विक्ष इसके बाद में वीरिये में उप्षिस सरकरा का नाम क्या हो जाएगा A उप्षन लेक्टोज अगला क्यूशन है बेड में मद चक्र की अफदी कितने दिन की होती है तो यहां पे 22 नमबर के अंदर सही उतरो जाएगा D उप्षन 16 दिन इसके बाद में दूद चरण के लिए कौन सा हर्मोन जीमेदार है तो यहां पे ओक्सोसाइटल टॉन D उप्षन आपका सही है दिखाई नहीं दे रहा है अगला क्यूशन है सरोपरतम खोजी गई अंटिबायोटिक है तो यहां पे हो जागा पेनिशिलीन अगला क्यूशन है निमन में से कौन सी दवा जीवानू ना सक है तो यह हो जाएगी MP शिलीन C ओप्षन बिल्कुल सही होगा अगला क्यूशन है निमन में से किश्वीदी द्वारा जलन करने वाली दवाई दी जाती है तो B ओप्षन चमड़ी के नीचे अगला क्यूशन है निमन में से कौन सी दवा बुखार उतारती है तो C ओप्षन बिल्कुल राइट हो जाएगा पेरा सीटा मोल अगला क्यूशन है नीला थोता कहते हैं तो यहां पे सही उतर हो जाएगा C ओप्षन कोपर सलफेट अगला क्यूशन है आरसनी का एंटियोड होगा तो यहां पे A ओप्षन सोडियम सलफेट अगला क्यूशन है बीमारी में पश्वों को दी जाने वाली ओसदी की मातरा का अध्यन किया जाता है तो किसके अंदर किया जाता है एक सो नंबर क्यूशन के अंदर आपका B ओप्षन फार्मेकोलोजी अगला क्यूशन है एक टी स्फून फूल में बिटिश परनाली के अनुसार कितनी मातरा होती है तो यहां पे आंसर आजाएगा आपका 101 के अंदर B ओप्षन 20 है मेल अगला क्यूशन है इसके बाद अगला क्यूशन गोड़े में कितनी जोड़ियां पसलियां होती है तो 103 के अंदर आपका D ओप्षन 18 जोड़ी इसके बाद अगला क्यूशन RBC का कबरिस्तान हो जाएगा पलीहा इसके बाद अगला क्यूशन किस पसूँ में ओस पेनीश हड़ी पाई जाती है तो C उप्षन कुट्ता अगला क्यूशन रुमन्ती पसूँ में अमाश्य का कौन सा भाग मदुमक्की के छत्ते जैसे आकार का होता है तो यहां पर हो जाएगा रेटिकुलम अगला क्यूशन मुर्गी में सत्य अमाश्य होता है तो यह हो जाएगा प्रोवेंटिकुलस इसके बाद में अगला क्यूशन पर्थम ग्रीवा अकशेरुका को कहते हैं तो क्या कहते हैं 108 के अंदर आपका B-Option अटलस अगला क्यूशन पसूँ में जोडो के अध्यन के विज्ञान को कहते हैं तो संदी विज्ञान D-Option अगला क्यूशन वर्कक यानि किडनी की गिर्यात्मक सरचनात्मक की काई है तो यहाँ पर हो जाएगी नेफ्रोन अगला क्यूशन कोसिका का शक्तिग्रह किसे कहते हैं तो माइट्रो कॉंट्रिया को कहा जाता है अगला क्यूशन कार्पस ल्यूटियम द्वारा सरावित हार्मोन हो जाएगा प्रोजेस्ट्रोन अगला क्यूशन मुर्गियों में आवाज उत्पन करने वाले अंका नाम हो जाएगा क्या 113 के अंदर आपका B-Option बिलकू राइट है एपिग्लोटिस अगला क्यूशन एक नर्जनन कोशिका में कितने सुक्रान होते हैं 114 के अंदर आपका B-Option राइट 32 अगला क्यूशन सुद्रक्त का कौन सी सीरा प्रिवैन करती है तो यहाँ पे 115 के अंदर D-Option पल्मोनरी वेन अगला क्यूशन आरबीसी का जीवनकाल C-Option राइट 120 दिन अगला क्यूशन एक अनू हीमोगलोबिन कितने अनू अक्षीजन का प्रिवैन करता है राइट आंसवर C-Option दो अगला क्यूशन ओवर हेड प्रोजेक्टर किस प्रकार की प्रशार सामगरी का उधार्ण है तो 118 के अंदर C-Option प्रेक्षयपित दरश्य अगला क्यूशन महार शिवरातरी पशू मेला किस अस्तान पर आयुजित किया गया तो यह किया गया कहां पे करोली के अंदर अगला क्यूशन राश्तान में कितने राज्यस्तरी पशू मेला आयुजित होते हैं तो 10 A-Option पिल्कुल राइट होगा तो दोस्तों धन्यवाद वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शिर जरूर कीजीगा और चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूलें और कोई भी क्यूशन में मिस्टेक लगे तो कमेंट करके बता सकते हो जय हिंद बंदे मातरम